दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूं Devesh. दोस्तों रोजाना सुबह सात बजे हम आपकी सेवा में छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल Atmanirbhar Investor को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसी क्रम में दोस्तों हम चर्चा करेंगे कि राहुल गांधी जी ने सावरकर के बारे में जो कहा वो तो आपको पता है, लेकिन इंदिरा गांधी ने क्या कहा था वो डिस्कस करेंगे, क्योंकि भैया राहुल गांधी भूल गए हैं तो याद कराना बनता है। साथ में मोदी जी बड़े खुरापाती हैं, एक बार में पचास से साठ बिलियन डॉलर खींच लिए भैया जी दूसरे देशों से। क्या खुरापात, चलिए चर्चा करेंगे। साथ में भैया Pakistan ने अमेरिका को धोखा दिया है, बहुत बढ़िया काम किया, मजा आ गया। तो भैया जी शहरों में जो है आजकल स्पेस नहीं है, बच्चों को खेलने के लिए प्लेग्राउंड नहीं मिल रहे हैं, तो कौन सा आइडिया है। साथ में भैया जी दवाइयों ने हमारा जो है नाम बहुत बदनाम किया है देश में, आप सब देख रहे होंगे, तो मोदी सरकार ने ताबड़तोड़ एक्शन ले लिया है। साथ में भैया जी दवाओं की बात चली है तो हम चर्चा करेंगे आज Sanofi की। इसमें हमारा व्यक्तिगत निवेश है, इसका हम फंडामेंटल और टेक्निकल दोनों दृष्टिकोण से डिस्कशन करेंगे। खास तौर पर हमारे जो स्टूडेंट हैं उनके काम का है, और आप में से जिन लोगों के परिवार में इंसुलिन का इस्तेमाल होता है, इंसुलिन के इंजेक्शन लगते हैं, diabetes की बात होती है, उनके लिए ये डिस्कशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। साथ में दोस्तों Atmanirbhar investor futures and option course पर 50% का डिस्काउंट मिल रहा है रामनवमी और हनुमान प्राकट्योत्सव के अवसर पर। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। लेकिन ध्यान रहे आपको कोड देना होगा जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी, वो कोड आप देंगे तभी हम आपको डिस्काउंट दे पाएंगे, नहीं तो भैया जी माफी चाहते हैं, बिना श्री महालक्ष्मी जी की जय बोले तो डिस्काउंट संभव नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा भैया, नहीं हो पाएगा। अब दोस्तों वीर सावरकर के बारे में राहुल गांधी जी ने जो अनाप शनाप बकवास की है वो तो आपको पता है, लेकिन जिनके खून का वास्ता दे देकर गांधी परिवार आज तक वोट मांगता है, आपने सुन लिया होगा प्रियंका गांधी को कुछ दिनों पहले बोल रही थी कि हमारे परिवार ने देश के लिए खून बहाया है, तो उसी परिवार की इंदिरा गांधी ने वीर सावरकर के बारे में कहा था कि ये Remarkable Son of India हैं, उल्लेखनीय योगदान है इनका, भारत माता के सपूत थे सावरकर। और भैया जी कोरी पीली बातें नहीं करी थी उन्होंने, पांच हजार रुपए उस जमाने के पांच हजार रुपए दिए थे ताकि स्मारक बनाया जा सके। भैया जी स्मारक किसका बनाया जाता है भैया जी? उसका जिसके जीवन से आप प्रेरणा प्राप्त कर सको। तो भैया जी वीर सावरकर ने स्वयं इंदिरा गांधी को प्रेरणा दी थी। अब दोस्तों लोग कहते हैं राहुल गांधी पप्पू नहीं है, हम कह रहे हैं पप्पू हैं अथवा नहीं है, कर लो ना फैसला। मतलब वीर सावरकर में उनको आज तक एक चीज नहीं मिली अच्छी, इससे सिद्ध होता है कि सावरकर में कमी नहीं है, राहुल गांधी की नजर में कमी है।
इसी बीच भाई साहब भारतीय दवाओं ने बहुत नाम बदनाम किया है। भाई साहब डब्ल्यू एच ओ ने भी बहुत लाभ उठाया है। हर मौके पर भारत को नीचा दिखाने से बाज नहीं आया है डब्ल्यू एच ओ। लेकिन मोदी साहब ने कहा कि भैया जी हमारा खुद का सिक्का खोटा है तो दूसरे को क्या दोष दें। देखो भैया जी 18 फार्मा कंपनियों के लाइसेंस कैंसिल कर दिए हैं। हमने कहा लाइसेंस कैंसिल करने से कुछ नहीं होगा, आप जो लोग इन कंपनियों के पीछे खड़े हैं उनको भैया गिरफ्तार कीजिए, उनको दंड मिलना चाहिए, क्योंकि ये जो 18 कंपनियां हैं ये भैया भारत का जो मुंह है भविष्य में काला करते हैं। तो बहुत अच्छा कदम उठाया है। अब दोस्तों Pakistan को साधुवाद देने का समय है। क्यों भैया? क्योंकि बहुत बढ़िया काम किया है Pakistan ने, एक बार नहीं दो दो बार, दूसरी बार अमेरिका की पीठ में छुरा घोंपा है, वो भी डेमोक्रेसी वाला। बाइडन बब्बा डेमोक्रेसी की समिट का आयोजन कर रहे हैं भाई साहब, और उस समिट से Pakistan दूसरी बार गायब है। क्यों गायब है भैया जी? चीन का साथ देना है हमें। अरे भैया बाइडन बब्बा तो बहुत पैसा दे रहे थे Pakistan को, Pakistan की मदद कर रहे हैं आईएमएफ बेल आउट में, एफ सिक्सटीन के लिए कंपोनेंट दे रहे हैं, और दे लो और दे लो, तुम इसी के लायक हो, तुम इसी के लायक हो। बिल्कुल बहुत बढ़िया कर रहा है Pakistan, जबकि हमारा दुश्मन है, लेकिन अच्छा काम करोगे तो भैया जी बधाई देना तो बनता है। इसी बीच दोस्तों पहले के समय में शहरों में बाड़े वगैरह हुआ करते थे, खेलने के लिए बहुत स्पेस था, लेकिन अब नहीं है भाई साहब। तो क्या किया जाए, जुगाड़ लगाई जाए। और वही जुगाड़ आप सामने देखिए, बंबई में ये मुंबई में ये किया गया है कि जो पुल है उसी के नीचे, ओवरब्रिज के नीचे खेलने का मैदान बना दिया गया। चारों तरफ भैया जी जाली लगी हुई है ताकि जो है बॉल बाहर ना जाए। बास्केटबॉल हो गया, क्रिकेट, जो बच्चों को खेलना है वो खेलना। तो इस तरीके से बेटर स्पेस यूटिलाइजेशन हो रहा है हर शहर में, जहां कहीं भी ये ओवरब्रिज बने हुए हैं वहां पर ये इस तरीके का काम किया जाए। नहीं तो भाई साहब लोग बाग यहाँ दुकानें खोल के बैठ जाते हैं, तो वो नहीं होना चाहिए। ये अब दोस्तों देखिए, आपको शायद जानकारी होगी और अंदाजा भी होगा कि भारत में प्रतिवर्ष लगभग 50 से 60 बिलियन डॉलर है भाई साहब, इतना पैसा। इसी में आप 8000 का गुणा कर दो तो आपको मिल जाएगा करोड़ रुपयों में अमाउंट। बड़ी पॉइंट यह है कि इतना पैसा हर साल भारत से जा रहा है विदेश। क्यों? क्योंकि भारतीय स्टूडेंट दूसरे देशों में पढ़ने जाते हैं, इसलिए ताकि पढ़ाई के बाद उनको जॉब भी मिल सके। तो मोदी साहब ने क्या कह दिया है कि भैया जी आप तो पढ़ो भारत में बस, और पढ़ो कौन सी विदेशी यूनिवर्सिटीज में जो कि GIFT City गुजरात में खुल रही हैं, तो आप यहाँ पढ़ लीजिए। और एक बार आपने कोर्स कर लिया तो जैसे मान लो ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी में आपने कोर्स किया तो आप ऑस्ट्रेलिया में आपका जॉब लग सकता है। मतलब पढ़ लो भारत में, उसके बाद चले जाना ऑस्ट्रेलिया, वहां की वीजा ले लेना, वहां की सिटीजनशिप ले लेना, वहीं रह के पैसा कमाना। लेकिन कम से कम आपकी जो पढ़ाई का खर्चा है वो तो भारत में हो।
कम से कम ये 60 बिलियन डॉलर में से 30 बिलियन 40 बिलियन डॉलर का खर्चा भारतीय भूमि पर हो तो भैया मजा आ जाएगा, रोजगार के अवसर पैदा होंगे, भारत का रेवेन्यू बढ़ेगा। अब हमारा मोदी साहब से सिर्फ एक ही आग्रह है कि भैया एक GIFT City गुजरात में बनाए हो आप, मजा नहीं आ रहा, आप कम से कम 4 GIFT City बनाओ। ये एक है, इसके साथ 3 और, पश्चिम में तो ये ये आ गई, साथ में उत्तर में, दक्षिण में और पूर्वी राज्यों में 4 गिफ्ट सिटियां होना चाहिए भारत में। या तो आप इसी तरह की 3 और खोल दो अथवा इसी के 3 सैटेलाइट ओपन करो। पॉइंट यह है कि भैया जी सब राज्यों को, पूरे देश को लाभ मिलना चाहिए। इतना बढ़िया काम GIFT City गुजरात में हो रहा है तो सिर्फ गुजरात तक ही ये सब सीमित रहे वो ठीक नहीं है भाई साहब। देखो 20,000 तो जॉब की अपॉर्चुनिटीज पैदा हो रही हैं, तो भैया जी सबको लाभ मिले तो बेहतर होगा। वैसे भी मोदी जी बात करते हैं सबका साथ सबका विकास। अब दोस्तों यहाँ चर्चा करेंगे Sanofi की, उसके पहले कहना जरूरी है कि इसमें हमारा निवेश है, आपको हम खरीदने बेचने की राय टिप अथवा रिकमेंडेशन नहीं दे रहे। आप सवाल पूछ सकते हैं भैया Sanofi आज कहाँ से लेके आ गए? तो दोस्तों आप जरा कल आपके परिवार में या कहीं कोई व्यक्ति डायबिटीज से पीड़ित होगा, उसको इंसुलिन के इंजेक्शन लगते हैं, तो वो जो इंसुलिन का मार्केट लीडर कौन है दुनिया में? Sanofi है। अब Sanofi का शेयर अभी गिर रहा है। क्यों गिर रहा है? क्योंकि बाइडेन बब्बा पीछे पड़ गए। बाइडेन बब्बा ने कहा दाम गिराओ, दाम गिराओ, दाम गिराओ। तो Sanofi जो अमेरिका में इंसुलिन बेचती है उसके दाम इन्होंने गिरा दिए, तो इससे शेयर भी टूट गया। लेकिन अभी भी ये जो बेच रहे हैं इंसुलिन उसमें लॉस नहीं हो रहा, उसमें प्रॉफिट हो रहा है। साथ में ये क्या कर रहे हैं कि मान लो जैसे कि भारत में है, हमारे यहाँ मोदी जी भी यही कर रहे हैं, दाम गिराओ दाम गिराओ। तो ये जो मेन इंसुलिन का इंजेक्शन है अगर उसके दाम गिर गए तो ऐसा नहीं कि खांबा हो गए, रुक गए, काम खत्म, ना ना, ऐसा नहीं हो रहा। ये क्या कर रहे हैं, नए वेरिएंट लेके आ रहे हैं। और वही खबर है ये कि इन्होंने डायबिटीज में जो है कई तरीके के प्रकार होते हैं, अलग अलग बीमार लोगों को अलग अलग तरीके की सुविधाएं चाहिए, दवाइयां चाहिए, तो ये एक विशेष प्रकार का नया इंजेक्शन लेके आए हैं। तो पॉइंट क्या है कि इनका धंधा इवॉल्व होता रहता है। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है कि भैया जी जो डायबिटीज है ना, ये लाइफस्टाइल डिसीज है, ये लोगों को होगी ही होगी। हम कितना भी बोल रहे हैं कि भैया जी अगर आप स्वस्थ हैं तो आप अडानी और अंबानी से ज्यादा अमीर हैं, तो भी लोग अपने स्वास्थ्य का ध्यान तो रखेंगे नहीं। दूसरा, हमारे देश की जो एवरेज एज है वो धीरे धीरे बढ़ेगी, तो हमारे यहाँ डायबिटीज के जो पीड़ित लोग हैं उनकी संख्या बढ़ेगी, ऐसा अनुमान है। तो पॉइंट क्या है कि ये जो हमारे देश में डायबिटीज का प्रकोप बढ़ रहा है, इसी से उभर रहा है निवेश का अवसर। हम ये नहीं कह रहे यहाँ पे कि भैया जो लोगों को डायबिटीज हो जाए, ना ना, ये नहीं कह रहे। हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि भैया जी जो ऑटोमेटिक हो रहा है, ये हो ही रहा है मार्केट में। तो ये जो मूवमेंट है, इससे लाभ उठाने का तरीका है Sanofi जैसी कंपनियों में निवेश किया जाए, और हम करके बैठे हैं। अब दोस्तों आप देख लीजिए Sanofi का चार्ट। तो दोस्तों Sanofi की केस में क्या हुआ कि एक बार हमारी अपने दोस्तों से बातचीत चल रही थी और हमने उन्हें बता दिया कि Sanofi यार बढ़िया कंपनी है, देखो यार इसमें दस परसेंट की तो डिविडेंड यील्ड है, साथ में ये सस्ते वैल्यूएशन पे भी मिलती है, इंडियन फार्मा कंपनियों से भी सस्ते दाम पर मिलती है ये, भले ही पांच हजार प्राइस है बट हम बात कर रहे हैं वैल्यूएशन के हिसाब से ये सस्ती कंपनी है, दस परसेंट की डिविडेंड यील्ड है। तो उन्होंने लेके बैठ गए वो, और फिर ये जो है दाम टूट गया बाइडेन बब्बा के कारण, तो वो हमें कोसने लगे कि अरे यार तुमने जो है गलत फंसवा दिया कंपनी में। हमने उनसे कहा कि भैया दस परसेंट ब्याज के लिए आपको एफडी में दो साल तक इंतजार करना पड़ता है, यहाँ भैया हर साल दस परसेंट मिल रहा है तो भी आपको दुख है। दूसरा, आप धंधे को समझे हो कि नहीं समझे हो, वो धंधे को नहीं समझे थे, हमारी बात सुनी और लेके बैठ गए, अब जो है बिलबिला रहे, हमें दोष दे रहे। इसलिए हम बोलते हैं कि आप हमारी बात सुन के खरीदो बेचो नहीं, आप तो पॉइंट समझो कि भैया जी जो प्रोडक्ट आपके चारों ओर इस्तेमाल हो रहे हैं, क्या आपको उनका धंधा समझ में आ रहा है? If yes, तो फिर आप टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस करके निर्णय लीजिए उसके बारे में। आप देखो, आप स्वयं Sanofi का चार्ट, ये है आपका मंथली चार्ट, और देखो लगातार Sanofi का दाम चढ़ा है, लगातार चढ़ा है भाई साहब। इसे कहते हैं प्रॉपर वेल्थ क्रिएशन। अब ऐसा नहीं है कि एक तरफा बढ़ता है दाम, बीच बीच में गिरता भी है। देखो आप बीच बीच में गिरता भी है, गिरता भी है, कईयों बार गिरता है। अब देखो पिछली बार भयंकर गिरावट आई थी यहां पर, उसके बाद गिरावट आ रही है यहां पे। तो हम क्या कह रहे हैं, हम देख रहे हैं सपोर्ट, अभी एक सपोर्ट पर है, उसके बाद सपोर्ट यहां पर है, फिर सपोर्ट यहां पर है, फिर सपोर्ट यहां पर है, फिर सपोर्ट यहां पर है। तो पॉइंट क्या है कि हमें धंधा पसंद आ गया, अब हम चार्ट महालक्ष्मी जी की शरण में बैठे हुए हैं। जब उनका मार्गदर्शन होगा तब हम बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी से अच्छा माल सस्ते दाम पर बटोरते रहेंगे। तो इसी प्रकार से आप भी आगे बढ़िए, कंपनियों का धंधा पसंद कीजिए, फिर जैसा महालक्ष्मी जी आदेश दें वैसा आगे बढ़िए। और दोस्तों हम आपसे आग्रह करते हैं, मिलके हमारे साथ बोलिए जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी। सुनने से काम नहीं चलेगा, बोलिए भाई साहब जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी, जय हो चार्ट महालक्ष्मी जी। आप मंदिर में चले जाओ, मस्जिद में चले जाओ, गिरजा घर में चले जाओ, गुरुद्वारे में चले जाओ, सब जगह आपको दान पात्र रखे मिलेंगे। सबको श्री महालक्ष्मी जी की कृपा चाहिए, उनके बिना कुछ भी कहीं भी कभी भी नहीं चलेगा। इसलिए महालक्ष्मी जी की शरण में अपना समर्पण बनाए रखें, आपकी सफलता पक्के से होगी, निश्चिंत रहिए। अब दोस्तों रामनवमी और हनुमान प्राकट्योत्सव के दो महान उत्सव आ रहे हैं, इसलिए उनके उपलक्ष्य में पचास परसेंट तक का भारी भरकम डिस्काउंट दे रहे हैं Atmanirbhar Investor Course पर, फ्यूचर्स एंड ऑप्शन कोर्स पर। तो अभी तो यदि आप शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं तो आप इन्वेस्टर कोर्स पर फोकस कीजिए। यदि आप शेयर मार्केट में आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी के माध्यम से हर गिरावट और जब मार्केट वहीं का वहीं रहे उस दौरान भी पैसा कमाना चाहते हैं तो आप आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स पर विचार कीजिए, फ्यूचर्स कोर्स पर विचार कीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। व्हाट्सएप ओपन होगा, वहां आपने कोड देना है, बिना कोड के तो भैया डिस्काउंट ना दे पाएंगे। कोड है जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी की। कोड देंगे, डिस्काउंट अपने आप एप्लीकेबल हो जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।